Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्र राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर चार, जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से। और आज इसमें हम सीखेंगे मुहावरों को। किसको? मुहावरों को। तो मुहावरे क्या होते हैं? चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। ऐसे कथन जिनका शाब्दिक अर्थ सामान्य होता है और जबकि उनका दूसरा अर्थ विशेष होता है, वे मुहावरे कहलाते हैं। यानी उनका जो पढ़ने में तो अर्थ सामान्य अर्थ कुछ और निकलेगा, लेकिन वास्तव में उनका अर्थ कुछ विशेष होता है, तो वही मुहावरे कहलाते हैं। जैसे कमर कसना। अब कमर कसने का जो देखिए यहाँ पर लिखा है कि इस मुहावरे का सामान्य अर्थ तो ये हुआ कमर को बांधना, कसने का मतलब जैसे बेल्ट बांध के हम कमर कसते हैं ना, तो लेकिन किंतु वहीं इसका विशेष अर्थ किसी काम के लिए तैयार होना है। अब आपको समझ में आया कि कमर कसने का मतलब ये सामान्य तो यही है कि भाई अपनी कमर को आप बांध लो, लेकिन इसका विशेष अर्थ ये है कि किसी काम के लिए आपको तैयार होना है। तो उदाहरण के तौर पर सुनील ने बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए बिल्कुल कमर कस ली है, यानी वो बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए तैयार हो गया है। तो अब करना क्या है, सिर्फ मुहावरे तो हमें समझ में आ गया कि मुहावरे का अर्थ क्या होता है, लेकिन नीचे दिए गए उदाहरण के अनुसार आप भी मुहावरों के सामान्य व विशेष अर्थ बताते हुए वाक्य में प्रयोग करें। नीचे बहुत सारे आपको मुहावरे दे रखे हैं, आप अपने दिमाग से सोचें कि उसका सामान्य अर्थ क्या होगा और विशेष अर्थ क्या होगा, और फिर उसका वाक्य में प्रयोग भी करें। तो देखिए यहाँ तो मैंने अपनी सजेशन दिए, हो सकता है मैं कहीं गलत भी हो सकता हूँ, क्योंकि हर कोई हमेशा सही तो होता नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप भी अपनी समझ से अगर आपको लगता है कि इसका सामान्य अर्थ या विशेष अर्थ दूसरा है और इसका वाक्य प्रयोग कोई और हो सकता है, उससे भी अच्छा हो सकता है, तो आप वो करिए। तो देखते हैं एक बार। तो देखिए जैसे यहाँ पर मुहावरे दे रखे हैं, फिर उसका सामान्य अर्थ, विशेष अर्थ और फिर उसका वाक्य प्रयोग। यहाँ आपकी सुविधा के लिए दो उदाहरण दे रखे हैं, जैसे उंगली उठाना। उंगली उठाना मतलब हाथ की उंगली उठाना, सामान्य अर्थ में तो यही है कि हाथ की उंगली उठाना, लेकिन विशेष अर्थ होता है किसी पर दोषारोपण करना, यानी किसी के ऊपर दोष मढ़ना। तो वाक्य प्रयोग क्या हुआ, खुद को सुधारने के बजाय दूसरे पर उंगली उठाना बड़ा आसान होता है। ये इसका वाक्य प्रयोग है कि हम खुद तो सुधरते नहीं बल्कि दूसरे पर आरोप लगाते रहते हैं। फिर अगला मुहावरा है पापड़ बेलना।
भाई सामान्य अर्थ तो ये हुआ कि खाने वाले पापड़ को बनाना, बेलना मतलब बेलन से बेलना उसको। लेकिन विशेष अर्थ इसका क्या हुआ? बहुत संघर्ष में जीवन व्यतीत करना, यानी बहुत मुश्किलों से जीवन व्यतीत करना। तो वाक्य प्रयोग क्या होगा? नौकरी पाने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, वाकई बहुत मेहनत, बहुत संघर्ष करना पड़ता है। अगला मुहावरा है हाथ पांव फूलना। देखिए मेरे हिसाब से इसका सामान्य अर्थ हुआ हाथ और पांव का फूलना, ठीक है। और विशेष अर्थ क्या होगा? घबरा जाना। हाथ पांव फूलने का मतलब घबरा जाना होता है। तो वाक्य प्रयोग क्या हुआ? शेर को आता देखकर मेरे हाथ पांव फूल गए। फिर लोहे के चबे चम, चने चबाना, यानी कि बहुत मेहनत करना। और विशेष अर्थ क्या होगा? बहुत कठिन काम करना या फिर संघर्ष करना। तो इसका वाक्य प्रयोग क्या बना? भारतीय सेना के सामने पाकिस्तानी सेना को लोहे के चने चबाने पड़े। आप अगर इससे अच्छे भी आपके सुझाव हैं, आपके विचार हैं, तो आप उन्हें भी लिख सकते हैं। फिर है पेट में चूहे दौड़ना। अब इसका मतलब तो वही भूख लगना ही होता है, क्योंकि पेट में कोई चूहे तो दौड़ा नहीं सकता। और विशेष अर्थ है कि बहुत अधिक भूख लगना। तो वाक्य प्रयोग क्या होगा? सुबह से मैंने नाश्ता नहीं किया था, इसलिए मेरे पेट में अब बहुत चूहे कूद रहे हैं। फिर मुंह ताकना। मुंह ताकना का मतलब मुंह देखना। और इसका विशेष अर्थ क्या होगा? दूसरे पर आश्रित होना। तो इसका वाक्य प्रयोग क्या बनेगा कि जो लोग मेहनती होते हैं, जो मेहनती लोग होते हैं, वे किसी का मुंह नहीं ताकते। समझे आप? फिर अगला है कलेजा ठंडा होना, यानी दिल में चैन पड़ना। लेकिन इसका विशेष अर्थ है तृप्त या संतुष्ट होना। तो जब रवि की नौकरी लग गई तब उसकी माँ का कलेजा ठंडा हुआ, यानी उसकी माँ तब संतुष्ट हुई, तब तृप्त हुई जब उसके बेटे की नौकरी लग गई। फिर इसके बाद है बाजी मारना, यानी किसी की बाजी छीन लेना, बाजी मारना, बाजी मार ली भाई हमने तो। लेकिन इसका विशेष अर्थ होता है जीतना या आगे निकल जाना। और देखिए इसका बहुत ही अच्छा वाक्य ये है कि जैसे कल ओलंपिक में हमारी जो बैडमिंटन प्लेयर है पीवी सिंधु, तो कल ओलंपिक में पीवी सिंधु ने बाजी मार ली, यानी वह आगे निकल गई या जीत गई। और हाथ मलना, हाथ मलना का मतलब क्या हुआ भाई? हाथ साफ करना। हाथ को मलते हैं ना, जैसे साबुन लगा के हाथ को मलते हैं, तो हाथ साफ करना। लेकिन इसका विशेष अर्थ है पछताना। हाथ मलना का मतलब क्या होता है? पछताना। और वाक्य क्या बनेगा? आलसी व्यक्ति समय निकल जाने पर हाथ मल। फिर इसके बाद है सिर आंखों पर बैठाना, यानी सिर पर किसी को बैठाना या रखना किसी चीज को सर पे। लेकिन विशेष अर्थ है बहुत आदर सत्कार करना, किसी की बहुत इज्जत करना। तो घर पर आए गुरुजी को छात्र ने सिर आंखों पर बिठा लिया, यानी जब उसके घर पर गुरुजी आए तो छात्र ने उनको बहुत आदर सत्कार किया, उन्हें सिर आंखों पर बिठा लिया। और आखिरी मुहावरा है चार चांद लगाना, यानी चार चांद की तस्वीर लगाना, मतलब चार चांद लगाना, चार चांदों की तस्वीर लगाना, मेरे हिसाब से तो यही है। लेकिन इसका विशेष अर्थ होता है शोभा बढ़ाना, मान बढ़ाना। तो स्वतंत्रता दिवस पर बच्चों के रंगारंग प्रोग्राम ने चार चांद लगा दिए, यानी बहुत ही सब आ, मतलब उसने स्वतंत्रता दिवस की तो और शोभा बढ़ा दी। तो इस तरीके से मुहावरों का सामान्य अर्थ, फिर विशेष अर्थ और उसका वाक्य प्रयोग होता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी से 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर जाते समय मास्क अवश्य लगाएं, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहिए और समय आने पर इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। और उसके बाद अरे भाई स्कूल भी तो जाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।